अचानक से मेहमान आ जाए या कुछ अच्छा खाने का मन करे, तब सोचना पड़ता है क्या बनाए। हाय गाइस, एम के हियर. आज मैं बना रहा हूँ बहुत ही इजी और tasty super soft instant dhokla. ये इतना इजी है कि कोई भी बिगिनर बड़े ही आराम से बना ले। ये बिल्कुल नो फेल रेसिपी है। हर बार आपका ढोकला परफेक्ट स्पॉन्जी ही बनेगा, कितनी ही बार आप क्यों ना बनाओ। एक बोल में ऐड करो वन कप बेसन, वन कप सूजी, वन टेबलस्पून ऑयल, वन टीस्पून क्रश की हुई हरी मिर्च, वन टीस्पून क्रश की हुई अदरक, वन टीस्पून चीनी, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, वन फोर्थ टी स्पून हींग, नमक स्वाद अनुसार, फ्रेश धनिया। इन सभी चीज़ों को एक बार मिक्स कर लें। अब डालें वन कप खट्टा दही। अगर आपका दही खट्टा न हो तो आप इसमें वन टेबलस्पून नींबू का रस भी डाल सकते हैं, जैसे मैं ऐड कर रहा हूँ। इन सभी चीज़ों को कर लो मिक्स और उसके बाद ही डालेंगे ज़रूरत अनुसार पानी। अब डालो पानी। पहले मैं हाफ कप डाल रहा हूँ और मिक्स करते हैं। अभी भी मुझे बैटर थोड़ा थिक लग रहा है तो थोड़ा और पानी में डालूंगा। टोटल वन कप मैंने पानी डाला है। अब आपको बैटर को एक ही डायरेक्शन में फेंटना है, कम से कम पाँच मिनट के लिए। इसे ढोकला का जो बैटर है वो लाइट और एकदम फ्लफी हो जाएगा और आपके ढोकला बनेंगे सॉफ्ट एंड स्पॉन्जी। ये सीक्रेट मैं सिर्फ आपको ही बता रहा हूँ। आप देख सकते हो पहले के कंपैरिजन में बैटर का जो कलर है वो भी चेंज हो गया है और पहले से और लाइट हो गया है। बैटर को कवर करके रख दो साइड में दस मिनट के लिए। तो चलो अब बनाते हैं बहुत ही टेस्टी ढोकले वाली चटनी। एक मिक्सचर जार में डालो वन कप धनिया, सात से आठ पुदीने के पत्ते, दो कटी हुई रेगुलर हरी मिर्च, दो तीखी हरी मिर्च, आधा इंच अदरक का टुकड़ा, हाफ टी स्पून जीरा, वन टेबलस्पून शुगर, two tablespoon गाठिया, वन टेबलस्पून सेव।
वन फोर्थ टीस्पून हींग, नमक स्वाद अनुसार, वन टेबलस्पून नींबू का रस और थोड़ा सा पानी ग्राइंडिंग के लिए। इस चटनी को आपको थोड़ा कोर्स ग्राइंड करना है। ये हो गई टेस्टी और स्पाइसी मज़ेदार ढोकला चटनी तैयार। दस मिनट हो गई है तो चलो बैटर को चेक कर लेते हैं। बैटर एकदम परफेक्ट लग रहा है, सूजी बढ़िया से फूल गई है। अब डालो वन टेबलस्पून इनो और इनो के ऊपर थोड़ा पानी, लगभग टू टेबलस्पून। इससे फटाफट कर लो मिक्स। यहाँ पे एक चीज़ बताता हूँ, अगर आपका बैटर अभी नहीं फूला तो स्टीमिंग करते वक्त भी नहीं फूलेगा। जब आप इनो डालो तभी आपका बैटर मेरी तरफ फूलना चाहिए, तो ही आपको परफेक्ट रिजल्ट मिलेगा। अब बैटर को फटाफट डालो ग्रीस की हुई ढोकले की प्लेट में और जो स्टीमर मैंने ऑलरेडी ऑन कर दिया है उसमें हम स्टीम कर लेंगे पंद्रह मिनट के लिए। पंद्रह मिनट हो गई है, गैस को कर दो बंद और चेक करते हैं ढोकले को। चेक करने के लिए आप कोई भी नाइफ यूज़ कर सकते हो। आप नाइफ को इस तरह डाल के देखिए, देखिए परफेक्टली क्लियर। तो हो गया है ढोकला तैयार। इससे थोड़ा ठंडा होने दे। ये थोड़ा ठंडा हो गया है तो चलो काट लेते हैं। अब तैयार करते हैं ढोकले का बढ़िया तड़का। एक तड़के के पैन में डालो वन फोर्थ कप ऑयल। जैसे ही तेल गर्म हो जाए डालो वन टीस्पून सरसों, वन फोर्थ टीस्पून हींग और छः से सात करी पत्ते। इसे थोड़ा सौते होने दो और अब ढोकला पे इस तरह से डाल दे।
ये हो गए परफेक्ट Soft और स्पॉन्जी instant dhokla तैयार। इससे सर्व करो बढ़िया ढोकले की चटनी के साथ। है ना सिंपल और आसान रेसिपी। जब अचानक मेहमान आ जाए तो बिना सोचे ये नाश्ता आप बना सकते हो और आपके मेहमानों को इम्प्रेस कर सकते हो, क्योंकि ये बिल्कुल बाजार जैसा बनके तैयार होने वाला है। तो इससे ट्राई ज़रूर करना और मुझे बताना कैसे बने। I hope you enjoy this video. I will see you all with the next recipe. Till then, happy cooking. Bye bye. See ya.